नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस YouTube channel vidhi teria में। दोस्तों मैं हूं एडवोकेट मंजीत त्रिपाठी। आज के इस वीडियो में हम लोग सेटलमेंट कंपनी या सेटलमेंट एजेंसी के बारे में थोड़ा सा विस्तार से जानेंगे। हम लोग जानेंगे loan settlement agency के बारे में। Loan settlement agency या फिर company, loan settlement agency या फिर loan settlement company, इसके बारे में आप सभी जानते ही होंगे अच्छी तरीके से, भली भांति तरीके से कि कैसे ये वर्क करती है। तो loan settlement agency क्या होती है आप सभी जानते हैं कि जब भी आपका कोई भी पर्सनल लोन है या कोई भी अनसिक्योर्ड लोन है, आप उसके Settlement के लिए इन थर्ड पार्टी कंपनी से आप बातचीत करते हैं। तो क्या ये जेन्युइन है, क्या ये सही है या नहीं सही है, इसके बारे में आपको हम आज बता रहे हैं। थोड़ा सा इसके बारे में रियलिटी क्या होती है इसके बारे में भी आपको जानना है, क्योंकि ये कंपनियां दावा करती हैं कि आपको तीन साल, थ्री इयर्स थ्री इयर्स का समय आपको दिलाएंगी। तीन साल का समय ये कंपनियां आपको दिलाएंगी कि हम तीन साल आपका Settlement करा देंगे, तीन साल का समय देंगे Settlement कराने का, थ्री इयर्स। यानी कि आपका कोई भी अगर मान के चलिए बीस लाख का पर्सनल लोन है तो इस बीस लाख रुपए का Settlement कराने के लिए आपको तीन साल का समय ये कंपनी दिलाएगी। तो क्या ये सही है या नहीं सही है, क्या ये सच्चाई है कि तीन साल का समय मिलता है, तीन साल का समय मिलता है या नहीं, इसके बारे में जानना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो पहला है इसमें तीन साल का समय मिलता है? Question mark. Suppose that आपका पर्सनल लोन है, पी एल है बीस लाख या दस लाख या पांच लाख या तीन लाख, कुछ भी है, दस लाख, बीस लाख, पांच लाख, कुछ भी है, इसको मान के चलिए। और आपने इन सेटलमेंट एजेंसी से आपने संपर्क किया तो ये क्या कहते हैं कि सर हम आपको तीन साल का समय दिला देंगे आपका Loan Settlement होने के लिए। आपको कितना देना है? पैंतालीस परसेंट में आपका Settlement हम करा देंगे। तो पैंतालीस परसेंट में Settlement हो रहा है। तो ये सेटलमेंट एजेंसियां दावा करती हैं कि ये आपको ये पैंतालीस परसेंट में Settlement करा देंगी, यानी कि ये पैंतालीस परसेंट आपको देना है बैंक को, प्लस इनकी जो चार्जेस है वो आपको पंद्रह से अठारह परसेंट इनका चार्ज होगा विथ जी एस टी, यानी कि जी एस टी वो भी आपका अठारह परसेंट जी एस टी आपको देना होगा। यानी कि पंद्रह से अठारह परसेंट प्लस जी एस टी अठारह परसेंट ये आपसे चार्ज करेंगे। तो टोटल मिला के चलिए कि ये आपका पंद्रह पैंतालीस हो गया सिक्सटी, या फिर ये आपसे पैंसठ परसेंट, पैंसठ परसेंट तो पूरा आपका खर्चा ही हो जा रहा है, तो आपको फायदा किस बात की हो रही है। और ये जो पैसा आपसे ले रहे हैं वो पैसा आपसे फीस के नाम पे भी वो लेते हैं हर महीने पांच हजार से आठ हजार रुपए, पांच हजार से आठ हजार रुपए भी ये चार्ज करते हैं। इसके अलावा की बात हम कर रहे हैं, और कोई गारंटी नहीं कि ये जो पैसा आप दे रहे हैं ये आपके सिक्योर है, क्योंकि ये लोग क्या करते हैं, ये बैंक के रिकवरी एजेंटों को सेट कर लेते हैं। बैंक के जितने भी रिकवरी एजेंट्स होते हैं उनको सेट कर लेते हैं कि भाई आप लोग इस दरवाजे पे मत जाइएगा, आपको इतना पैसा हम इंसेंटिव के रूप में देंगे। अब ये जो चीजें हैं, आपने पैसा दे दिया, अचानक से एक दिन से पता चलता है कि इन्होंने आपको ब्लॉक कर दिया।
इन्होंने आपको ब्लॉक कर दिया भी होता है तो Settlement इनके साथ आप कर रहे हैं तो ये आपका पर्सनल रिस्क है, क्योंकि bank never listen third party. Bank third party को कभी नहीं सुनता है। बैंक कभी भी थर्ड पार्टी को नहीं सुनता है। बैंक कभी भी थर्ड पार्टी को नहीं सुनता है। रिकवरी एजेंटों के चक्कर में ये लोग पड़े होते हैं, रिकवरी एजेंटों के माध्यम से ये लोग Settlement कराते हैं। तो इनकी रियलिटी यही होती है कि इनके साथ अगर आप जाते हैं तो ये आपका रिस्क है और ये लोग आपसे एक्स्ट्रा चार्ज भी करते हैं और कोई भी फिक्स नहीं है कि ये आपका Settlement कंप्लीट कराते हैं, क्योंकि ये लोग आपसे एक एग्रीमेंट कराते हैं, कॉन्ट्रैक्ट, ये आपसे एक कॉन्ट्रैक्ट साइन कराते हैं और ये कॉन्ट्रैक्ट में आपको टर्म एंड कंडीशन इतनी छोटी छोटी लिखी होती है कि आप पढ़ भी नहीं पाते हैं और इसी कॉन्ट्रैक्ट लेटर के बेसिस पे ये आपको बेवकूफ बनाते हैं और आपको दिक्कत हो सकती है। क्या क्या दिक्कतें होती है सेटलमेंट एजेंसियों से Settlement कराने में, ये हम आपको नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे। तो चलिए आज के लिए इतना ही। अगर आपको समझ में आया होगा तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, इसे अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा जो सेटलमेंट एजेंसियों के चक्कर में पड़ रहे हैं वो न पड़े, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट जरूर प्रदान करिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक thank you so much. जय हिंद दोस्तों।